हमेशा अपने विवादित बयानों को लेकर सुर्खियों में रहने वाले सपा नेता स्वामी प्रसाद मौर्य ने इस बार दिवाली को लेकर विवादित बयान दिया। दरअसल स्वामी प्रसाद मौर्य ने दिवाली के दिन अपने ट्विटर अकाउंट पर एक बयान पोस्ट किया था, जिसमें वो अपनी पत्नी को सम्मानित करते हुए लिखते हैं। दीपोत्सव के मौके पर अपनी पत्नी की पूजा और सम्मान करते हुए कहा कि पूरे विश्व के प्रत्येक धर्म, जाति, नस्ल, रंग और देश में पैदा होने वाले बच्चों के दो हाथ, दो पैर, दो कान, दो आंख, दो छिद्रों वाली नाक के साथ एक सिर, पेट और पीठी होती है। चार हाथ, आठ हाथ, दस हाथ, बीस हाथ और हजार हाथ वाला बच्चा आज तक पैदा ही नहीं हुआ। चार हाथ वाली लक्ष्मी कैसे पैदा हो सकती है? यदि आप लक्ष्मी देवी की पूजा करना ही चाहते हैं तो अपनी घरवाली की पूजा और सम्मान करें, जो सही मायने में देवी है, क्योंकि आपके घर परिवार का पालन पोषण, सुख समृद्धि, खान पान और देखभाल की जिम्मेदारी बहुत ही निष्ठा के साथ निभाती है। वहीं स्वामी प्रसाद मौर्य के इस बयान के बाद बवाल मच गया। खुद उन्हीं की पार्टी के नेता उनके बयान का विरोध करते हुए नजर आ रहे हैं। मामले को लेकर सपा नेता और यूपी के पूर्व मंत्री आईपी सिंह ने स्वामी प्रसाद के बयान का विरोध करते हुए अपने अकाउंट पर पोस्ट किया है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि बीते पांच सालों में बीजेपी में आप जब कैबिनेट रहे तब आप मां लक्ष्मी और भगवान गणेश पर अभद्र टिप्पणी करते हुए डरते थे। साथ ही उन्होंने उनकी बेटी पर भी टिप्पणी करते हुए कहा कि जहां एक तरफ आपकी बेटी बदायूं से सांसद है और अपनों को सनातनी मानती है, सभी पूजा पाठ करती है, कोई भी बयान देने से पहले आप कम से कम खुद अपने बेटे बेटी को समझा लेते। आप ऐसे बयानों से पार्टी को नुकसान पहुंचाना बंद कर दीजिए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी और बदायूं से बीजेपी सांसद डॉक्टर संघमित्रा मौर्य ने दिवाली के दिन ट्वीट कर सभी देशवासियों को दिवाली की शुभकामनाएं दी थी। वैसे पहली बार नहीं है जब स्वामी प्रसाद मौर्य ने ऐसा विवादित बयान दिया हो। इसके पहले भी स्वामी प्रसाद मौर्य भगवान राम सहित बद्रीनाथ, केदारनाथ को लेकर भी विवादित बयान दे चुके हैं। वहीं कुछ दिन पहले उन्होंने राम मंदिर को लेकर भी विवादित बयान दिया था, जहां उन्होंने अयोध्या में भगवान राम के प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम को धोखा बताया था। इससे पहले भी ऐसे विवादित बयान को लेकर स्वामी प्रसाद मौर्य को हाईकोर्ट से भी झटका लग चुका है, जब कोर्ट ने स्वामी प्रसाद मौर्य को रामचरितमानस की प्रतियां जलाए जाने के मामले में राहत देने से मना कर दिया था। कोर्ट ने पर्याप्त सबूत होने के कारण मुकदमा खारिज नहीं करते हुए आगे की कार्रवाई की बात कही थी।